कितनी भी तयारी कर लें, लेकिन परीक्षा के दौरान आता हुआ जवाब भूल जाते हैं, या फिर ओफिस या कमपनी में कोई भी काम करते वक्त उस पर ज्यादा देर तक ध्यान लगाना आपके लिए बेहद मुश्किल होता है, या दाश्ट से जुड़ी कई समस्याएं हैं बेहद मददगार साबित हो सकते हैं, दोस्तों किसी के पास यदी हश्ट पुष्ट शरीर हो, लेकिन उसके पास दिमाग की कमी हो तो ऐसा इनसान कभी कभी दूसरों के लिए परेशानी का सबब बन जाते हैं, इसलिए आपको फिटनेस के साथ साथ दिमाग का इस्तमाल करन भी आना चाहिए, दिमाग उसी का सही से काम करता है, जिसकी मेमोरी यानि याददाश्ट शार्प होती है, क्योंकि भूलने की बीमारी हो पढ़ने में दिक्कत हो या तनाव्युक्त हो ये सब अनहेल्दी दिमाग के लक्षन हो सकते हैं, हमारे दिमाग की बनावट काफी ज कमजोर है, तो आप कुछ टिप्स को अपना कर अपनी याददाश्ट को तेज कर सकते हैं, आईए जानते हैं कि याददाश्ट तेज करने वाले टिप्स कौन से हैं, सबसे पहला है दोस्तों मानसिक व्यायाम करें, शरीर की तरह दिमाग का भी व्यायाम होता है, जो क्यूब और चेस गेम भी खेल सकते हैं, आप टेटरिस गेम खेल सकते हैं, यानि ब्लॉक जोडने वाला गेम जब आप इसे खेलते हैं, तो यह ब्रेन में उपस्थित ग्रे मैटर में व्रिधी करता है, और यह ग्रे मैटर ही चीजों को याद रखने में सहायता करता है, इस पुराना उपाय है ध्यान यानी मडिटेशन हमारे रिशिमुनी और ज्यानी लोग सदैव ध्यान लगाते थे। यही कारण था कि वे गणनाओं में बहुत माहिर हुआ करते थे और उन्हें बड़े-बड़े ग्रंत मुह जुबानी याद रहते थे। अगर विज्यान के आध का उपयोग अधिक करते हैं। लेकिन कई रिसर्च में यह बात साबित हो चुकी है कि जो लोग दाएं के साथ ही अपने बाएं का हाथ का उपयोग भी बराबर तरीके से करते हैं, उनका दिमाग अन्य लोगों की तुलना में अधिक शार्प होता है और वह स्मार्ट स्थिजन लेते हैं। सुभा जलदी उठने की आदत डाले। सुभा ब्रहम मोहूर्ट में जागने या सुर्योदय से पहले उठने की आदत बना ले। यह दोनों ही पहर दिन की शुरूइश करने के लिए सबसे अच्छे होते हैं। इस समय उठने से ब्रेन में हैपी हॉर्मोन्स और इंटेलिजेंस हॉर्मोन्स का सीक्रेशन प्राकृतिक रूप से बढ़ता है। इसलिए सुबह जागना आपको शांत, समझदार और खुश मिजाज बनाता है। और इसी के साथ में आपको तनाव से भी दूर रखता है। अच्छी नींद लें। आपकी नींद और याददाश्ट का गहरा संबंध है क्योंकि सोते वक्त दिमाग खुद को रिसेट करता है, जिससे नींद खुलने पर सभी सुचनाओ को याद रख सके अगर नींद धंग से न ली जाए, तो याददाश्ट कमजोर होने लगती है। नींद पूरी नहीं होने से दिमाग को आराम नहीं मिल पाता और वो हर वक्त चलता रहता है। इसके कारण स्ट्रेस बढ़ता है और तनाव की स्थिती में कभी कोई काम ठीक से नहीं हो पाता। ऐसे में गुस्सा, इरिटेशन और डिप्रेशन जैसी दिक्कते होना शुरू हो जाती है। नींद की कमी की वजह से निर्नय लेने की क्षमता होती है कमजोर। आधी अधूरी नींद का असर हमारे याददाश्ट पर भी पड़ता है और व्यक्ती रोज मर्रा की सामान्य बाते भी भूलने लगता है। इसकी वजह से उसकी डिसीजन लेने की क्षमता कमजोर होती है। जिसकी वजह से उनका कॉन्फिडेंस कम होता है इसलिए दोस्तों कम से कम आठ घंटे की नींद जरूर लें। अपने लिखने की स्टाइल को बदलें। आप जो कुछ भी अकबारों या किताबों में पढ़ते हैं, उसमें महत्वपून लगने वाले तत्यों के नोट्स बनाते वक्त ध्यान रखें कि उनकी लिखावट अलग हो, अक्षर थोड़े बड़े हो या अलग रन की पेन से लिखे हो, इससे हमें जरूरी बाते लंबे समय तक याद रहती हैं, च्वींग गम का सहारा लीजिए, कई रिसर्च में यह साबित हो चुका है कि 20-30 मिनट तक च्वींग गम चबाने से हमारा दिमाग तेज काम करता है, अगर च्वींग गम आपको पसंद नहीं है, तो बिना च्वींग गम खाते ही मुह चलाने का अगस पर तरहतरह की आकरितियां बना कर टाइम पास करते हैं, आपने भी कभी न कभी ऐसा किया होगा, इसके लिए आपको भले ही कई बार डांट सुननी पड़ी हो, लेकिन कई रिसर्च में यह माना गया है कि इस दोरान दिमाग अधिक सक्रिय रहता है, और बीती बातों क याद रखने की उसकी क्षमता 29 प्रतिशक तक बढ़ जाती है, तो दोस्तों यह थी कुछ टिप्स आपके ब्रेन को और भी शार्प बनाने के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो इसी तरह की बहतरीन वीडियोस देखने क के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले